बच्चों की नाक बहुत बहती है, बार बार सर्दी होती है, बार बार जुकाम होता है, बागबटी जी कहते हैं कि नाक बह रही हो, सर्दी बहुत हो, जुकाम बहुत हो, तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने, गोगरत कहा, गोगरत मने गाय का घी, एक एक मून नाक में डाल प्लेनी है रात को एक-क-बून गाएका घी नाक में डालके सो जाओ बहुत गहरी नीद आएगां आपको खराटे बंद करने बहुत लोगों को खराटे आते हैं रात को सोते समय सोने वाला तुनी जानता पडोसी जानता है कि क्या तकलीफ होती है तो जिनको भी खर्राटे बहुत आते हैं उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूं गाय का घी एक एक मून नाक में डाल लो तीन दिन बात चौथे दिन से खर्राटे बिलकुल बंद हो जाए इसमूत एकदम आपकी नीद हो जाए तो गाय के घीका भी उपयोग है औशदी के रूप में गोम उत्रका अब आता हूं बाल जड़ते हैं बहुत सारी बहने शिकायत करती हैं बाल जड़ रहे तो गाय के दूद का दही बनाओ दही को तावे के बरतन में रख दो पांच-छे दिन रखा रहने दो फिर हरा हरा हो जाएगा फिर उस दही को बालों में लग एक गंटे के बाद बाल धो दो शीका काई से शैंपू से नहीं शीका काई से हफते में चार बार कर सकते हैं और बाल तूटना एक ही हफते में बंद हो जाते हैं एक ही हफते हैं कई बहनों ने तो मुझे बता राजी भाई हमने तो एक ही बार किया था उतने में भी बंद हो अच्छा बविश्य में बाल ना तूटें अच्छे रहें दुरुस्त रहें तंदुरुस्त रहें तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाय के मूत्र से बाल दोलो बहुत अच्छा कंडीशनर है नेचुरल औरगेनिक कंडीशनर है गाई का मूतर तो जैसे आप कंडीशनर यूज करते ना उसकी जगे गो मूतर यूज कैसे करें गाई के मूतर में थोड़ा पानी मिला दे ना और जैसे कंडीशनर यूज करते हैं वैसे कर लें और आगे बढ़ता हूँ बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ के स्थिती में हो बच्चों की आप कई बार महसूस करते हैं न उनको बलगम जमा हो गया कफ जमा हो गया तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूत्र पिला दो एकी दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाएगा आपको पीना है तो आप भी पीलो आदा कप तक पी सकते हैं फिर उसके बाद मूत्र पिंड के जितने भी रोग हैं मूत्र पिंड के रोग आप सब समझते हैं किड्नी के फेलियर के और किड्नी के तकलीफ के ये सब में बहुत अच्छी दवा है गोमूत्र, उप्योग करो, गाय का मूत्र अधा कव, किड्नी फेलियर के सब केसिस में आप उप्योग कर सकते। मूत्र के कोई भी रोग में उपयोग कर सकते हैं जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है गो मूत्र पीना शुरू करो खुल के आएगा पेशाब में जलन होती है गो मूत्र पीना शुरू करो जलन बन पेशाब कई बार लाल रंका आता है गो मुत्र पीना शुरू करो नॉर्मल कलर होगा मुत्र के लगबग 22-23 रोग इस अकेले गो मुत्र से ठीक होते है फिर आपको कबजियत बहुत है कबजियत पेट साफ नहीं हो रहा है तीन दिन गो मुत्र पीलो आदा आदा कप चौते दिन से एकदम पेट साफ होगा फिर आपके शरीर में बीसियों रोग हैं वात के कफ के पित्त के आप उसमें उप्योग कर सकते हैं पित्त के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमूत्र पित्त के रोगी जब भी लें तो वो घी का उप्योग जादा करें। पित्त के रोगी पित्त के रोगी आप समझते हैं गैस बन रही है यह लोग अगर गोमूत्र पिये पित्त ठीक करने के लिए तो घी जादा खाएं बस इतना ही निवेदन है उनका बाकी वात और कफ वाले तो कुछ भी करें तो बाल में उपियोगी शरीर में गोमूत्र की मालिश करो आप तो आपकी तवचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे हैं न सब चले जाएं आँकों के नीचे डार्क सर्किल है रोज सुबह ऐसे ऐसे गोमूत्र लगा लिया करो डार्क सर्किल चले जाएंगा खाज हो करने के लिए एक टेक्निक डवलप की है कि प्योर गोमूत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है